Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Bag filter से रिलेटेड एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में। जी हाँ, Bag filter जो है वो एक पॉल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट है जिसका इस्तेमाल हर इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है, मोस्टली हर इंडस्ट्रीज़ में किया जाता है। और इसमें एक प्रॉब्लम आती है कि इसके चिमनी से डस्ट निकल रहा है। अगर Bag filter की चिमनी से डस्ट निकल रहा है तो उसके क्या-क्या कारण होंगे, इसको इस वीडियो में हम जानेंगे। Bag filter कैसे काम करता है अगर आपको नहीं पता है तो पहले वो वीडियो आप देख लें और उसका लिंक मैं ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वो वीडियो का लिंक दे दूँगा, है ना, तो पहले वो देख लें। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो देखिए फ्रेंड्स, Bag filter के चिमनी से डस्ट निकलना एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। जब कभी भी ऐसा सिचुएशन आता है कि Bag filter के चिमनी से पॉल्यूटेड एयर निकल रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके Bag filter में कुछ प्रॉब्लम आ गया है और आपको उसका मेंटेनेंस करना है। बेसिकली Bag filter का वर्किंग होता है कि वो पॉल्यूटेड एयर को क्लियर करती है, पॉल्यूशन को स्टोर करती है, जो भी पॉल्यूटेंट्स होते हैं सॉलिड पार्टिकल्स उसको स्टोर करती है और चिमनी से क्लीन एयर को एटमॉस्फेयर में डिस्चार्ज करती है। यानी कि Bag filter की चिमनी से क्लीन एयर एटमॉस्फेयर में जानी चाहिए। अगर वहाँ से पॉल्यूटेड एयर जा रही है तो फिर ये आपका प्रॉब्लम है। तो सबसे पहला है reason number one, bag filter के बैग्स में पंचर्स हो जाना। यानी कि Bag filter का जो बैग होता है जो कि फिल्टर करता है पॉल्यूटेड एयर को, अगर वो पंचर हो गया है, है ना, उसमें होल्स हो गए हैं, तो वहाँ से क्या होगा, पॉल्यूटेड एयर जो है वो क्रॉस करके आपकी चिमनी में फिर दिखाई देने लग जाएगा। तो ये हो गया सबसे पहला रीज़न। दूसरा रीज़न है इम्प्रॉपर फिटिंग्स ऑफ बैग, यानी कि बैग अगर अच्छे से फिट नहीं हुआ है चैम्बर में, दो चैम्बर होते हैं Bag filter में, है ना, पहला चैम्बर और दूसरा चैम्बर, तो बैग अगर अच्छे से फिट नहीं हुआ है, प्रॉपर फिटिंग नहीं हुई है, वहाँ पे गैप्स है दोनों चैम्बर में जहाँ बैग फिट हुआ है, तो क्या होगा, वहाँ से फिर पॉल्यूटेड एयर जो है वो क्रॉस कर देंगी और फिर आपकी चिमनी से वो दिखाई देने लगेंगी।
तीसरा रीज़न है Bag filter के बैग्स का गिर जाना। यानी कि देखिए कई बार क्या होता है, Bag filter जो हमारे Bag filter हम फिट करते हैं ना केज में, तो कभी-कभी क्या होता है कि उसकी फिटिंग अच्छे से नहीं हो पाती है और वो क्या होता है नीचे वाले चैम्बर में गिर जाता है। जब ऐसा होता है तो क्या होता है, जो पॉल्यूटेड एयर है वो नीचे वाले चैम्बर से ऊपर वाले चैम्बर में चले जाती हैं और फिर वहाँ से फिर वो चिमनी में चली जाती हैं और फिर एटमॉस्फेयर में रिलीज़ हो जाती हैं। तो इस तरह से चिमनी में आपका डस्ट दिखता है। और फोर्थ और सबसे लास्ट रीज़न जो है वो ये है कि देखिए Bag filter में दो चैम्बर्स होते हैं। पहला चैम्बर ऊपर वाला होता है और एक दूसरा चैम्बर जो नीचे वाला है। दोनों के बीच में एक प्लेट होती है जिसमें गोल गोल होल्स होते हैं जहाँ पर बैग फिट होता है, है ना। तो उस चैम्बर की वेल्डिंग होती है चारों तरफ से, चारों कॉर्नर्स पे प्लेट की वेल्डिंग होती है। तो अगर कहीं उसमें वेल्डिंग जो है वो पंचर हो गया है, है ना, या फिर उस प्लेट में कहीं पर होल हो गया है। मोस्टली क्या होता है, ज़्यादा लंबे समय तक यूज़ होने वाले बैग फिल्टर्स में ये प्रॉब्लम देखी जाती है, यानी कि पुराने बैग फिल्टर्स में ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर वेल्डिंग कहीं का जो है वो आ, छोड़ दिया है, कम हो गया है, पंचर हो गया है, वहाँ पर उस प्लेट पे कहीं पे पंचर हो गया है, तो क्या होगा, नीचे चैम्बर से जो आपका पॉल्यूटेड एयर है वो ऊपर चैम्बर पे जाएगा और फिर आपकी चिमनी से फिर स्मोक दिखने लग जाएगा। ये प्रॉब्लम हमने खुद फेस किया है। हमारे यहाँ क्या हुआ था कि Bag filter की चिमनी से बहुत ज़्यादा स्मोक आ रहे थे, तो हमने बहुत सारे बैग्स जो हैं वो पूरे लगभग ऑलमोस्ट 80% उसके बैग्स चेक करके हमने रिप्लेस कर दिए थे, लेकिन उसके बावजूद में चिमनी से स्मोक निकलना कंटिन्यू जारी था, यानी कि पॉल्यूटेड एयर निकल ही रहा था चिमनी से। तो ऐसे में फिर हमने क्या किया, फिर से चैम्बर खुलवाया और फिर उसी प्लेट की अच्छे से चेकिंग की, चारों कॉर्नर्स पे जहाँ पे वेल्डिंग है उसको अच्छे से चेक किया और प्लेट को भी अच्छे से चेक किया कि उस पर कहीं पे पंचर्स थोड़ी है। तो हमने वहाँ पे पाया कि जो कॉर्नर्स की जो वेल्डिंग है वहाँ पर वेल्डिंग मिसिंग थी, यानी कि कुछ दूरी तक जो वेल, वेल्डिंग है वो प्रॉपर नहीं हुई थी, वहाँ पे प्रॉपर सीलिंग नहीं हुई थी। देखिए ऊपर वाला चैम्बर और नीचे वाला चैम्बर जो है वो पूरा सील होना चाहिए, है ना, और सिर्फ बैग ही एक ऐसा जरिया होना चाहिए जिसके थ्रू एयर जो है वो क्रॉस हो सके, नीचे चैम्बर से ऊपर चैम्बर में जा सके। तो ये थे कुछ रीजंस। इसके अलावा भी अगर कुछ रीज़न हो सकते हैं आपके हिसाब से तो आप कमेंट करके इस वीडियो में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।